आप सभी को रेडियो इश्रोता दिवस की अनंतिशुप कामना है जिहां अभी व्यक्ति के स्वतंतरिता, सारवजनिक बहस और सिक्षा के सीधे साल प्रसार में रेडियो की एहमियत को समझने की उद्देश से नाशनल रेडियो शोता दिवस मनाये जाता है गाउं, कस्पों, शेहरों जहां संचार का कोई माध्यम पहुँचना आसान नहीं बेशक रेडियो एक ऐसी सेवा है जिसके जरीए आपदा के समय जब संचार के अन्य माध्यम ठप हो जाएं तो सीधे रेडियो जन जन तक जोड़ जाता है आज रेडियो शोता दिवस के अफसर पर सुदते हैं शोता संख के संयोजक अशोक बजाजी के खयाल बी आई पी नीज चैनल के दसकों को मेरा नमस्कार आज रेडियो शोता दिवस है 36 गड़ में 20 अगस्त को रेडियो शोता दिवस मनाने की परंपरा शुरू हुई परदरस्नियों का विजन किया जाता है और चुंकि ये रेडियो हमारा संचार का बहुत ही प्राचीन माध्यम है लेकिन आज जब की संचार करांति के यूग में इंटरनेट है टेली वीजन है संचार के सारे साधन है इसके बावजूद आज भी रेडियो की महत्ता अपनी जगा कायम है मैं आज के शुबहसर पर सभी रेडियो सोताओं को बहुत बहुत बधाई यहां शुब कामना है देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद बढ़ते हैं अगले खबर की और पूर्व प्रधान मंत्री राजीव गांधी के जन्म दिन के अफसर पर सौगातों की जड़ी आज मुख्य मंत्री भुपेश पखेल ने प्रदेश वासियों को दी है सबसे पहले तो उन्होंने प्रदेश के विभिन जिलों में बनाये गए राजीव भवन का वर्च्वल लोकारपन किया जहां कॉंग्रेस रास्ट्री अध्यक्ष सोनिया गांधी और पुर्व रास्ट्री अध्यक्ष राहुल गांधी भी शामिल रहे सीम बगहिल के सौगातों की जड़ी यहीं खत्म नहीं होती बलकि और भी कई सौगाते सीम बगहिल द्वारा प्रदेश की जनता को आज़ दी गई किष्ट की राश्ट्री का भुकतान की जाने के बाद राजधानी राइपूर के भगत सी चौक में लगे शेट का लोकारपन मुख्यमत्री भुपेश बगहिल ने किया जिसके बाद घड़ी चौक में बने मल्टी लेवल पार्किंग सुविधा का उद्खाटन भी आपने किया इस दोरान उन्होंने नौ निर्मित पार्किंग के चारो ओर का आवलोकन भी किया साथ ही साथ इसकी तारीफ की हम आपको ये भी बता दें कि मल्टी लेवल पार्किंग में एक बार में सैकड़ों वाहनों को खड़ी करने की सुविधा है बहीं कई आधुनिक तकनीक भी इस पार्किंग भवन में मौझूद है बताये जा रहा है कि इसके निर्मान के बाद खड़ी चौक के आसपास वाहन खड़ी करने की समस्या से भी राजधानी वासियों को निजात मिल पाएगी इसके युदान को कभी भुलाया नहीं जाता और आज राजे गांदी किसान नया योजना और राजे आसरे योजना और गोधन नया योजना कि दिनों हम लोगों ने किया है राजी आश्य योजना में भिलाई के सैक्ड़ों हिस्ग्राहियों तो उसे लाग मिला है और बाइच लाग किसानों को एक हाते में पंद्रा सा सोरो रूपिया राशी डाली गए और वहीं करीक पौने दो लाख जो गौप आलक हैं उसे भी रा आज मल्टी पार्किंग जो कलेक्टेड और कोट में बहुंच ज़्यादा भीड़ हो जाती थी पार्किंग इबड़ी समस्या थी उसको ध्यान में रखते हैं बहुं सुंदर करीफ साड़े चार सो बड़ी गाड़ियां और ढाइशाव चुपी गाड़ियां वहाँ पार्क आखिरकार उन्होंने पिछली दो वर्षों से बन कर तैयार अंतर राजी बस टर्मिनल का लोकार बन किया है इसका निर्मान भी आधुनिक तरीके से कराया गया है यहां से प्रिदेश के सभी शहरों के साथ साथ अन्य नौ प्रिदेशों में भी बसों का आवगमन होगा इसके साथ ही प्रिदेश भर में 171 जगों पर बनाएगे स्वामी आत्मरंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल का लोकार बन भी उन्होंने किया इन स्कूलों को अत्याधुनिक तरीकों से निर्मान कराया गया है जहां लाइबरिरी, ई-लाइबरिरी, लेबरेटरी और अत्याधुनिक क्लासरूम्स जैसी तमाम सुविधाय मौजूद है इसका भी लोकार पर मुख्यमंत्री ने आज किया इस दोरान उन्होंने बताया कि गरीब बच्चों को बहतर सिक्षा प्राप्त हो सके इसके लिए सरकार ने ये यूजना बनाई है और आज धरातल पर आगई से आके यहां एडिशन ले हैं बच्चे बहुत खुस हैं यहां के लेब देखे यहां के लाइबरेरी यहां के कीचे घरेज में अब पूरा सब कुछ आधनिक तरीके से पढ़ाई हो रही है सारे बच्चे बहुत ही पुसंद्चीत हैं और अपने माता-पिता के खैसले से काफी खुस हैं कि यहां निस्कूल को पढ़ाई भी हो रही है लेकिन कुछ गुनवत्ता यह पढ़ाई हो रही है और सरकार ने एक सुबहात्तर इसकूल इस प्रकाल से पूरे प्रदेश में बोले हैं जो विश्कूल पढ़ाई होगी गरीब से गरीब बच्चे हैं लोवर मिडिल क्लास के लोग जिसके पूरक तंखा यह पूरा महने के जो आया है वो बच्चों के पढ़ाई में उसके प्रिशन में खर्च हो जागा था उससे निजात मिलेगी तो परेंट से भी का काफी खुश हैं और टीचर से भी कोई एक मास्फेर एक वातर रहना जो मिलना चाहिए केंपस का वो केंपस मिला है मिश्ची तो रोप से नहां सब पालग भी और बच्चे भी टीचर से भी सारे गर्ण वानने ता और हम लोग भी यह स्कूल बनाने की मिलने जो लिए पूर मुख्यमंतरी भुपेश पगेल ने अपने निवास कारियाले में देश के पूरु पुरु व्रधान मंतरी स्वरगी राजीव गान्दी के टैल चित्र पर माल्यार पढ़कर उन्हें नमन किया मुख्यमंत्री वुपेश बगेल विधान सभाध ध्यक्ष डॉक्टर चरंदास महन सहित बंदरी मंदल के सदस्यों ने मुख्यमंत्री निवास में आयज़त कारिक्रम में सदभावना की शपत ली मुख्यमंत्री बगेल ने रास्ट के नौनिर्माण में राजिव गांधी के अमोली योगदान को याद करते हुए कहा कि समावेशी विकास की दूर दर्शिता पूर्ण सोच के साथ त्रीस तरिये पंचायतों राजवेवस्था संचार करांती एवं युवाओं को मतदान कादिकार जैसे निर्डियों से उन्होंने 21 सदी के भारत की नीव रखी अब खास खबर की बात करते हैं भाई बहन के अटूर्ट प्रेम का प्रतीक पर्व रक्षा बंधन 22 अगस्त रवीवार को उत्साह के साथ मनाये जाएगा रक्षा बंधन को अब एक ही दिन शेश हैं ऐसे में राजधानी राइपूर के गोल बाजार में भी राखी की दुकाने सच गई हैं बहने भाईयों के लिए बिभिंड डिजाइनों की राखियां खरीद रही हैं बाजार में पांच रुपए से लेकर पांच सो रुपए तक की अलग-अलग विराइटी की राखियां आई हुई हैं जिनमें बच्चों के लिए कार्टून की राखियां सहित, कई किस्म की राखियां उपलब्ध हैं। ये हैं राजधानी राइपुर का गोल बाजार जहां रक्षा बंधन को लेकर लोगों में एक खासा उत्सा है। बीते वर्ष लोगडाउन के बाद कोरोना कर्फ्यू और संक्रमन को देखते हुए रक्षा बंधन का पर्व फीका रहा था। लेकिन पिछले साल की अपेक्षा इस बार बाजारों में रौनक है। इस बार नयाज सबी हैं, AD के हैं, STONE हैं, कुंदन के हैं, यह सब बच्चों के लिए भी हैं, light वाले, musical वाले और बागी सब नॉर्माली हैं, जो भी हैं। बागी इस बार अपेक्षा पिछले बार के अपेक्षा बहुत अच्छा बैयार भी हैं। इस बार पिछले वर्ष की अपेक्षा राख्यों का बाजार बहतर हैं, जिसके चलते अच्छा ब्यापार होने की उमीद है। राख्यों के अलावा लोग मिठायों के अलग-अलग वराइटिस को लेना खुब पसंद कर रहे हैं। लेकिन वहीं ग्राकों का कहना है कि इस वर्ष बाजार में रेशम की डोरियों के अलावा फैंसी राख्या तो है लेकिन नया कुछ भी नहीं है। पिछले साल के मुकाबले इस बार लोगों में थोड़ी राहत देखने को मिल रही है। उमीद किया जा सकता है आने वाले दिनों में त्योहारों की राउनक ऐसे ही बरकरार रहेगी। आगे निकले थे जहां घात लगाये नकसलियों ने इस घटा को अन्जाम दिया है। अब बात करते हैं गरिया बंद से जुड़ी खबर की। गरिया बंद जिले में दो दिन से लापता नौ साल की बच्ची रानी कमार की अफशिश गुरवर शाम जंगल में मिले। बच्ची दो दिन पहले घर के बाहर खेलते हुए गायब हो गई थी। परिजन पहले उसकी तलाश करते रहे जब नहीं मिली तो सुबा पुलिस में शिकायत की। इसके बाद पुलिस के साथ वनवे भाग के चालिस जवान सुबा करीब ग्यारा बजे से बच्ची की तलाश में निकले थे। इस दोरान डॉक स्कॉर्ट को भी साथ लिया गया। शाम डलने से पहले गाउं के करीब तीन सो मीटर दूर जंगल में बच्ची के शव के अफशेश मिले। ये गाउं गरिया बंद मुख्याले से करीब साथ किलूमिटर की दूरी पर है। मौके पर तेद्वा और लकड बखे के पैरों के पंजो के निशान मिलने से ये आशंका है कि कोई जंगली जानवर बच्ची को उठा ले गया और मार दिया। मामला कोतवाली क्षेतर का है। कटना के बाद वन विभाग द्वारा बच्ची के परिवार को ततकालिक सहायता राशी के रूप में 25,000 रुपए दिये गये हैं। वही वन विभाग और पुलिस की टीम का सर्चिंग ऑपरेशन अब भी जारी है। थाने में जाके गुंशुदा का रिपोर्ट दर्च कराने के बाद जो गरियाबन थाना प्रभादी है मैडम है। और पूरा पुलिस हमला तकाल इसमें सक्री हुए। इसलिए कि नौ साल की बच्ची को अगुंशुदगी का मामला था तो पूरे फोर्सिस में लग जाए। जब यहां आज पर तेंद्वा का और लख्रबग्धा के पैरों का निशान देखे तो उन्हों को लगा कि कहीं तेंद्वा बच्चे का उठाके नहीं लेगा। तो उस उस दिसा में फिर चलने लगा खोज और फिर वहां पर सर्चिंग किये। तो कल हमको मिला था बच्चे का इंटेस्टाइन है और कुछ हड्डियां है वो कल प्राप्त हुआ था बाल प्राप्त हुआ था पेड़ में चढ़ने का निसान था। आज कल साम होने के बाद फिर सर्चिंगा भ्यान दो रुख देसे अज सुबह फिर हमको यह तार में फसा हुआ तो बच्ची का सीर मिला है और उसके साल हाएक हाथ मिला है। तो अभी हमारे पूरे टीम सर्च कर रही जंगल में और कहीं न कहीं तो मिले गए यदि तेलोगा ले गया है तो तो हाथ है पैर है धनों धड़ है कहीं न कहीं रखा होगा तो पूरे साथ में कर रहे हैं। सर्पिडित परिवार को मोहफ जी का क्या प्राउधान है। सर्पिडित परिवार को हमने कल तकालिक साहतार 85,000 रुपया दे दिये हैं और 37,000 वनी भाग की योजन है उसके हिसाथ से पूरे परिवार को 6,000,000 रुपया मोहफ जी दे जाने का प्राउधान है। जाजगीर चापा जिले के कनहाई बंद गाउं में महावील, कोल, वाश्री की लोग सुनवाई, अंतिता गरामेलों के आक्रोश और पुलिस बल की तैनाथी के बीच संपन हुई। लोग सुनवाई के दोरान कनहाई बंद बोटसरा सिवनी गाउं के लोगों ने महावील कोल वाश्री का विरूद किया और ब्लासपुर से आय परियावरन विभाग के अधिकारी और जिला प्रशासन पर जम कर बरस पड़े। ब्लासकी भूमी में कबजा की तैयारी की जा रही है। ग्रामिनों का ये भी आरोप है कि महावीर कोल वाश्री ने प्लांट लगाने के लिए छल कपड करना शुरू कर दिया है। एक तरफ जहां ग्रामिनों का कहना है कि शाशन प्रशाशन से नियाय नहीं मिलने के कारण नि कोल वाश्री खुडने से प्रदूसर्ण आज प्रदूसर्ण के संबन में ही जन सुन्वाई का कारिक्राम है जिसमें पूरे गाउं की वर से विरोत दर्ज कराई गई है। प्रस्ताव में ग्राम सभा द्वारा आयूजित हुआ था तो उसमें सासी करमचारी भी थे उनसे भी हस्ताक्षर कराया गया जबकि वह हस्ताक्षर उनके लिए नहीं था। दोर्ज का कि उतनलीृ की इतना चोरे हुऊ रहा है लेजास्वा सुतना कि खता ना बढ़ता लेकिन हमारे काइसे करने शमज में लेंना है। हमारी यहां कहारत कि अच्छी जमैने लेंकर एतने गड्ड़े पुराने np. адम नंबर हमसे लेकर के एक लेबल जमीन लेकर के हमको उपर नीचे 25 कहीं 25 पिट उपर है कहीं 25 पिट नीचे है ऐसा जमीन गव चालागा के लिए दे रहे हैं में सर्श महाविर और वाश्रीस किया जन सुनवाई थी ग्राम पनाई बने उसके संवन में आज लोग सुनवाई में यहां के ग्राम वासियों राजकास के जो प्रवाविट व्याम हैं उनके ग्राम वासियों से दावा अपत्ती सुझाओ और तीका टपणि आमंत्रित की राजधानी रायपूर में ओनलाइन ठगी के मामले कम होने का नाम भी नहीं ले रहे हैं अब तो जानकार और सिक्षित लोग भी ठगों के चांसों में आसानी से आ जा रहे हैं इसी क्रम में इस बार सूचना विभाग के असिस्टन डारेक्टर के पत से रिटायर हुए गायतरी नगर निवासी मोनीश चंद कौशिक के साथ ऑनलाइन ठगी हुई केवाईसी अपडेट करने के नाम पर इनके खाते से दो लाग रुपए पार हो गया इसमें खमारडी थाना पुलिस ने दोकाधड़ी और आईटी एक्ट के तहत केस दर्श कर जाच शुरू कर दी है केवाईसी अपडेट करने के नाम से एक फरजी काल आया था जिससे उससे लगबग दो लाग की रुपए की ठाकी कर ली गई है खमार डी थाने में प्रार्थी की रिपोर्ट पर अपरात पंजिबत किया गया है प्रार्थी जो है इसमें एक रिटार्ड सास की सेवक है इसकी रिपोर्ट पर अपरात पंजिबत किया गया है वियाईपी न्यूज में फिलहाल वक्त हो चुका है एक छोटी से ब्रेक का जल्बापस आते हैं। वियाईपी न्यूज नए चेनल सुरुआत आज हो रहा है। मैं अपनी ओर से डेर सारी सुब्कामनाए की छत्रीगण की आवाज बने। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत हैं आईए देखते हैं सुभाश की बात। शेह और मात की। सुनिए सुभाश की बात। कता ही ठीक नहीं है। केन सरकार के रवएए से साफ है कि गंबीरता के साथ किसानों की समस्चा को समझने की बजाए उसके साथ वारता का स्वांग किया गया। दूसरी वर रहात की बात ये है कि छतीगड सरकार ने किसानों के प्रती हमदर्दी दिखाते हुए जब से वो सत्ता में आई दोजार अठरा से उसके बाद उसने किसानों की उपच का उचित मुल दिलाने के लिए नेड़ने लिया और उसे समर्थन मुले पर से अधिक पर द्धान खरीदी सुरू की जो पिछले लगातार तीसरे साल में यह आई है यहां सवाल यह है कि एक तरफ केंद सरकार किसानों के हित को अंदेखा कर रही वहीं 36 गड़ की सरकार किसानों के साथ साथ स्रमिकों के हित के तरफ भी ध्यान दे रही है राजु गांदी की जन ति निया योजना जिसमें गोबर खरीदने का साहस दिखाया जिसके बारे में बहुत सारी बाते हुई और आज पुरे देश ने इसे सराया अब यह राजियो गांदी ग्रामीन भूमी हिन करसी मस्दूर योजना लिया इसे भी निया योजना निया सारी योजनाओं को निया य पूज़ना दिये ये नियाए और अनियाई की लड़ाई है एक तरफ केंद्र सरकार अपने तीन क्रसी कानूनों के जर्ये किसानों का एक जो हित है उसका सब्भर्दन नहीं होने देने की बात में लगी है और कहरी की ये, उतका हिट सम्मर्दन है वहीं किसान कह रहे हैं कि ये इससे बिचो लिए और बड़े व्यापारियों को फाइदा होगा और वो लगातार विरोध कर रहे हैं वो अब अपने अंदोलन को लखनो लिजाना चाहते हैं वो अपने अंदोलन को चुनाओ से जोड़ना चाहते हैं औ 40,000,000 किसान है हमारे 36 गड़ में जो इस में से 80% छोटे किसान है और वो छोटे किसान जो है उन में से 70% का सिन्चित एरिया उनके लिए सिंचिन की वेवथा की जा रही है तो कुल मिलागर हम देखते हैं कि जो किसान है जिसकी वेवसत आह जो है अगर हम अपने प्रदेश की बात करें 8,931 रुपए है तो और किसी मजदूरों की और भी हालत खराब है पर 46 सरकार जहां किसान के साथ नयाए कर रही है और अपनी नयाए योजना लेके आई है वहीं केंदर की सरकार इनके साथ इनकी मांगों को लगतार अंदेखा कर रही है और किसान को इस तरह से गेराबंदी कर रही है कि जैसे वो किसान ना हो देश के दुस्मन हो तो ये एक लंबी लडाई है और इतना बड़ा अंदूलन किसान लगतार कर रहे हैं तो इस नयाए अनयाए की लडाई में किसान कहां जाएगा या देखना है अपनी तीन सूत्री मांगों को लेकर प्रदेश भर के पचीस सौ से अधिक विद्दुत के समविदा कर्मचारी दस दिनों से रायपूर के बुढ़ा तालाब में धरना दे रहे हैं समविदा के कर्मचारियों ने अनोखा प्रदेशन करते हुए मुंडन कराया और सरकार को चेतावनी दी थी कि उनकी मांग अगर पूरी नहीं हुई तो आने वाले दिनों में और भे ज्यादा उग्र आंदोलन किया जाएगा अपनी तीन सुत्री मांगो को लेकर च्छतिस गड़ भरके विद्दूत सवीदा कर्मचारी लगातार आज दस्वा दिन राजधारी रैपूर के बुढ़ा तलाब में प्रदरसन कर रहे हैं यह प्रदरसन का अनोखा तरीका देख सकते हैं कि किस तरीके से सरकार के विरोध जताय जा रहा है फुरे प्रदेश भर से 25 करमचारी है वो संहीं लोग मुणदन का कारेकरव कर रहे हैं उनी से बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे आखिर इस तरीके का विरोध आई आपасть लोग मुणन का काकरेकरव रखे हैं क्या अपील करेंगे सरकार से सरकार से मैं यही अपील करता हूँ कि पिछले दस दिनों से हम लोग 25 सो समविदा करमचारी जो दिन रात यहां हर्ताल में बैठे हुए हैं उनका जल्द से जल्द निमेति करन किया जाए यह कंपणी प्रबंधन का है हमको नहीं समझ रही है भई हम कंपणी के और यह जो निय कर रहे हैं तो देख सकते हैं जो सविदा करमचारी है वह मुल्नन का करेकरम जो है आज रखे हुए है अलग तरीका अपनाया विरोत का और कुछ लोग उनसे भात करते हैं कंपणी अपने भरती करने जा रही है क्या कहना चाहेंगे कंपणी हम लोगों पहले लिमीद करें उ पास पैसा है तो नहीं भड़ती ले हम लोग के लिए उसके पास फंड नहीं है पैसा नहीं है इसलिए अनोखा तरीका है विरोत करने का पिछले 10 दिनों से जो विद्यूत के सविदा करमचारी है वह अपनी मांगों को लेकर रायपूर के बुढ़ा तलाब में धर ना दे पूरु प्रधान मंत्री राजीव गांदी के जैनती के अफसर पर आज विदान सभाद्धिक्ष चरंदास महन ने राजीव गांदी के तैल चित्र पर पुष्प अर्पित कर उनहीं नमन किया आज भारत राजीव जैनती पर चरंदास महन ने राज़त करने आए हैं भारत के नौजवानों को नया रास्ता दिखाने में भारत के नौजवानों के लिए भारत देश बनाने में उनम्गा जो लोगदान है को कभी भुलाय नहीं जा सकता 28 वर्ष के नहुईकों को यो उनके दोरा मत देने का दिकार दिया गया और साथी साथ गान्दी जी के सपनों को साकार करने के लिए ग्रामी ब्यवस्था 3.35 राज दोने दिसा में उन्हें ने जो भारत को दिया है संचार करन्ती के रूप में जो ने एक एक नोज़वानों के हाथ में आज मुबाइल पहुचाया है ऐसे महामना का हम आज सास्टांग नमन करते हैं पराम करते हैं राज़्दानी के उरला थाना इलाके के सरोरा स्थित बजरंग इस पात में हत्या की वारदात हुई यहां काम करने वाले शत्रुगन महिलांगे नाम के यूवक को उसी के साथ रहने वाले बाला कुर्रे नाम के आरूपी ने मौत के घाट उतारा है घटना के सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस ने आरूपी को गिरफतार कर लिया जानकारी के मुताबिक मुंगेली जिले के उमरिया गाउन निवासी बाला कुर्रे, शत्रुगन महिलांगे और एक अन्य युवक बजरंग स्पात में काम करते हैं। तीनों स्पात के अंदर ही एक कमरे में रहते थे। बताय जा रहा है कि शुकरवार दोपहर तीनों के बीच खाना बनाने को लेकर विवाद हुआ। फिर तीसरा युवक खाना खाकर रात आट बजे ड्यूटी पर चला गया। इसके बाद बाला कुर्रे और शत्रुगन महिलांगे के बीच खाना बनाने को लेकर फिर विवाद हुआ। जिसके बाद आविश में आकर बाला कुर्रे शत्रुगन के सर पर लोहे की हतोरी और रोट से वार किया जिससे शत्रुगन की मौके पर ही मौत हो गई अब डीटेल पूश ताज के आ जा रहा है पूश ताज के बाद ही बता पाए राजद्रु केस में निलंबित आईपिएस जीपीसी की मुश्किले लगातार बढ़ती जा रही है कोटवाली पुलिस ने राजश शाषन से अनुमती मिलने के बाद मामले में गुरुवार को जेम एफसी ओम प्रकाश्ट साहो की कोट में 400 पेच का चालान पेश कर दिया है गोर तलब है कि राजश द्रो के मामले में पुलिस ने बिना गिरफतारी चार्श शिट पेश करने की अनुमती शाषन से मागी चानकारी है कि जीपीसी के कुछ गरीवियों को भी चार्श शिट में आरूपी बनाये गया है अब चालान पेश करने के बाद कोर्ट से वारेंट चारी हो सकता है साथी पुलिस जीपीसी के संपत्ती भी कुर्क करने की तैयारी में है बहीं से पहले पुलिस जीपीसी को बयान दर्श कराने के लिए दो बार नोटिस चारी कर चुकी थी लेकिन वो बयान दर्ज कराने नहीं पहुचे थे बलकि 8 जुलाई को उनके वकील ले थाना पहुचकर जीपी सिंग के बिमारी का हवाला देते हुए समय मांगा था राज़द्रों के आरोपी निलंबित आई पिए जीपी सिंग के खिलाब पुलीस ने कोर्ट में 400 पेच का चलान पेश कर दिया है चार सीट में जीपी सिंग के कई करीबियों का नाम भी शामिल है उन्हें भी आरोपी बनाया गया है पुलीस ने विधिभाग से अनुमती मांगी थी जिसके बाद ये चलान पेस किया गया है इसके अलावा अब पुत्वाली पुलीस जीपी सिंग की संपत्ती कुर्ग करने की भी तैयारी में है केमरामेण मनीश मिस्त्रा के साथ हेमन सर्मा वियाइपी न्यूज राइपूर बलरामपूर जिले के कुस्मी नगर पंचायत के कॉंग्रेस पारशद को ग्रामेडों ने बुधवार रात टमाटर की नरसरी चोरी करते खेट से रंगे हाथों पकड़ा है नाराज ग्रामेडों ने कांग्रेस पारशद की जम कर पिटाई भी कर दी मारपीट का वीडियो इंटरनेट मीडिया में भी जम कर वाइरल हो रहा है ग्रामेडों ने इसकी शिकायत कुस्मी पुलिस से की है पुलिस ने पारशद के खिलाफ चोरी का अपराद दर्ज किया है अपराद दर्ज होने के बाद पारशद फरार है मिले जानकारी के अनुसार बुद्वार रात खरीब आठ बजे बारिश का फाइदा उठा कर कुस्मी नगर पंचायत के मौलाना अब्दलकलाम आजाद वौर्ड करमांक आठ के पारशद मुहम्मद वाहिद ग्राम अमरपूर के किसान मिथलेश सी महंदर पैकरा, गोवर्धन पैकरा, वक्केदार गुपता के खेट से टमाटर के पौधों को चोरी करते हुए गाउं के पुर्शुत्तम पैकरा ने देखा उसने तुरंथ फोन से इसके जानकारी किसान मिथलेश सीं को दी मिथलेश सीं ने अपने साथी परमेश्वर पैकरा के साथ पार्शत को धर दब उचा इसके बाद ग्रामिनों की भीड वहां जुड़ गई पार्शत वहीद अली अपनी गलती के लिए माफी भी मांगी और छोड़ देने की गुहार भी लगाई लेकिन ग्रामिनों ने उसकी एक न सुनी और पार्शत की लात घूसे से पिटाई करनी शुरू कर दी पुलिस ने किसानों के शिकायत पर आरोपी पार्शत के मामले दर्ज कर लिया है फिलहाल पार्शत पुलिस के गिरफ्ट से बाहर है बलरामपुर जिली के वाड़ अफ नकर विकास खंड में पदस्त S.D.O. राजा राम पुशाम इन दिनों अवैद कमिशन खोरी को लेकर चर्चा में बने हुए है हम आपको ये बता दें कि विकास खंड के लगभख 50 पंचायत सचिवों ने S.D.O. के खिलाफ अबदर वैभार अमरियादित शब्दों का प्रयोग वजबरन कमिशन मांगने को लेकर जिला कलेक्टर वा मंत्री प्रेम साहसी टेकाम को लिखित शिकायत कर कारवाई की मांग की है सचिवों ने आविदन में लिखा है कि S.D.O. राजाराम पुशाम निर्मांड कारियों का सत्यापन करने के लिए 20 प्रतीशत तक कमिशन की डिमांड करते हैं कि सचिवेदी उनका विरोध करता है तो उन्होंने बोला कि मेरा जो जिसको जो करना है कर लो हमको उससे कोई दिकत नहीं मंत्री कलेक्टर सब मेरे कारवाही यह है कि पहले तुबलाक अस्तर से निर्ने लिया गया है कांदोलन करेंगे और उसमें मेरा पुरा जिला बल्राम कि अधेक्ष महोदय के मार जर्फन में अनिस्चित कालिन हर्ताल होगा जब तक कि उनको वहां से हटाया नहीं जाएगा अभी शिकायत का लेक्टर साब के सामने प्रस्तोत हुई है रिजार्डिंग एजडियो आरियस वाडरफ नगर के संबन्ध में अला कि किसी भी अधिकारी विशेश के समन्ध में को शिकायत प्राप्त होती है तो हमें एक रजाज प्रतिवेदन लेना ही होता है इस विशे में मैं उनके जो परिष्ट अधिकारी है यारियस उनसे में प्रतिवेदन प्राप्त करूँगी कल इनको मैं यह आरियस को फॉरवर्ड करोंगे और उनसे बात भी करोंगे कि इसके जाच करके उशिग्र अधिशिग्र दें पर दिशिकायत सही है तो फिर नियमानुस सार हम उसको प्रस्तूत करेंगे माने कलेक्टर साथ के समख्ष निर्ना के लिए उसके बाद ही हम कारवा स्थिए श्री राजराम पुसाम जी के द्वारा हमारे पंचायत में निर्माड कारियों का जब भी अपन सत्यापन के लिए जाते हैं मुलियांकन के लिए जाते हैं इन्होंने अत्यधिक कमिशन दो परसेंट तीन परसेंट से लेके 20 परसेंट तक डिमांड की जाती है और इस सही बात है कि मेरे यहां गराम पंचाद गुबर्धनपुर का निर्माड कार पुलिया निर्माड कार में हमारे सरपन से पहले उधार मांग करके एक लागवी सजार लिए फिर नोने कमिशन के तौर पर उसकार VIP News में फिलहाल के लिए इतना है देश दुनिया की बाकी खबरों से जुड़े रही VIP News के साथ नमस्कार